2017 में विवित संगटोनों में काम करने वाली और हमारी महिला कार्यकरताओं ने सारे भारत का एक बहुत बड़ा मात्रुशिक्ति का सर्वे किया था सब प्रकार की महिलाएं उसमें उन्होंने सर्वे मिली थी यहने सन्यासिनियों से लेकर तो बड़े-बड़े उद्योग चलाने वाली महिलाओं तक सब को उसमें लिया था भारत वर्ष में महिलाओं का इतना समग्र सर्वेक्षन यह पहली बार हुआ है वो सर्वे प्रशिद्ध भी हुआ उस सर्वे को सरकार के पास भी दिया गया दिल्ली में ही उसका लोकारपन निर्मला जी सीता रामन जी के हस्ते हाथ में हुआ था में था वहाँ पर उस सर्वे के निश्कर्ष अभी यही है जो सब पुरुष कर सकता है मात्रुशिक्ति कर सकती है मात्रुशिक्ति जो सब कर सकती है वो सब काम पुरुष नहीं कर सकती है इतनी उनकी शक्ति है और इसलिए उनको इस प्रकार प्रबुद्ध बनाना सशक्त बनाना उनका सशक्ति करन करना उनको काम करने की स्वतंडरता देना और कारियों में बराबरी की साभागिता देना दुनिया भर में जो व्यक्तिवादी और स्त्री मुक्तिवादी अंदोलन चलते हैं उनके पाचवे फेज के बाद अब छेवा पेज चल रहा है उसमें वो भी अपने दुरुष्टिकों को अनुभवों से मोड कर इसी रास्ते पर आ रहे और इसलिए उस मात्रुशक्ति के जागरण का महत्तोपुर्ण काम अपने परिवार से प्रारंब करते हुए सारवजनिक कारियों में संगटन संस्थाओं में भी उसको लागू करते हुए हमको समाज के पास ले जाना पड़ेगा क्योंकि बिना उनके सवाग से पूर्ण समाज की संगटिक्शक्ति खड़ी ने होगी और पूर्ण समाज की संगटी चक्ति जब काम करने लगेगी, तब अपने देश के नवोत्थान के सारे प्रयास पूर्ण सफल होंगे, तब तक नहीं होंगे। जिस प्रकार से हमने श्रिलंका के संकट में उसकी साहियता की, युकरिन के भूमिक पर अमरीका और रशिया की जो लड़ाई हो रही है, उसमें अपने देश के हित को ध्यान में रखते हुए और जागतिक मानवता के हित को भी कमना करते हुए, जिस प्रकार की भूमिका हमने पर रखी, हमारी बात सुनी जा रही है, हमारा वजन बढ़़ रहा है, हमको बड़ा अनंद होता है, राष्ट्रिय सुरक्षा के मामले में हम उत्तरोत्तर सफल होते चले जा रहे हैं और स्वावलं भी होते चले जा रहा है, को रोना की विपदा से बाहर आने के बाद, अब तो हमारी अर्थव्यवस्था धीरे-धीरे पूर्वस्थिती पर आ रही है और वो आगे जाएगे इसी बविश्चवानी दुनिया के सभी अर्थद अध्य कर रहे हैं खेल के खेत्र में भी नीतियों में जो अच्छा परिवर्तन आया है वो तो है ही लेकिन हमारे खिलाड़ी ओलिम्पिक्स में और पैर ओलिम्पिक्स में भी अपनी कर्तुर्त्व को दिखा रहे विजय प्राप्त करके देश का नाम रोशन कर रहे अभी मान से हमारा सीना फूल जाता है अभी अभी दिल्ली में कर्तो व्यपत का उद्गाटन हुआ लोकार पण हुआ उसमें प्रधान मंत्री जी के भाशन में उन्होंने अपने देश के नवो थान के इस उदय काल के दुरुष्च को स्पष्ट किया है साउस्कृतिक प्रतीक आर्थिक प्रगती के प्रतीक हमारे देश के स्वाभिमान के प्रतीक स्वतंत्रता के लिए जिनों ने अपना प्राणारपन किया उनके गवरों के प्रतीक कैसे कैसे खड़े हो रहे हैं उसके पीछे अपने समाज का कर्तुर्थ्व कैसे दोड रहा ह इस सारा वरन आपने भी सुना है इस नवोथान की आहट को सुनकर हम भी प्रसन्न होते हैं और हम भी कदम से कदम मिलाकर आगे बढ़ने की इच्छा करते हैं लेकिन इस दिशा में आगे बढ़ना है तो आत्म निर्भर ऐसा शब्दों उप्योग करते हैं आत्म निर्भर भार कि आहट हो रही है लेकिन हमारी आत्मा क्या है उसकी स्पष्ट्र जानकारी चाहिए गोलमोल नहीं चलेगा क्योंकि आत्म देभड़ता के पथका प्रकाश वह आत्मा ही देती है तो हम क्या है हमारी आत्मा क्या है इसकी जानकारी स्पष्ट और शासन प्रशासन समाज नेत्रुत्व कार्यकरता इन सब में समान प्रकार की होनी चाहिए ऐसा होने से हमारा पथस पष्टो होता है क्योंकि ये प्रगति का पथ सीधा तो नहीं होता है कोई भी पथ सीधा नहीं होता है क्योंकि उसको परिस्थिती से जाना पड़ता है और परिस्थिती जैसी है वैसा ही जाना पड़ता है यहां से मैं निकलूंगा उत्तर दिशा में जाने के लिए डक्टर एड़िवार भोवन कारक्रेम के बाद मुझे जाना है लेकिन मुझे जाना पड़ेगा पहले दक्षिन में बाद में मैं पश्चिम के ओर मुड़ूंग क्योंकि रास्ता वैसा है तो यह लचिलापन तो रखना पड़ता है मुझे उत्तर में जाना है बीच में पहाड हो खाई हो कुछ भी हो मैं दिशा नहीं बदलूंगा ऐसा करेंगे तो संकिट में पड़ जाएंगे कदाचित पहुचने ही सकेंगे तो रास्ता निकालने वालों को लचिलापन धारण करना पड़ता है लेकिन लचिलेपन की मरियाद अभी ध्यान में तब आती है जब अपने स्व की अपने आत्मा की यह जानकारी यह कलपना अपनी स्पष्ट हो और सब की समान हो क्योंकि सब की समान कलपना ऐसी होने के बा झाल झाल